ओम शांति, आप सबका स्वागत है आपके YouTube channel see the soul the truth lies within में। और आज हम बात कर रहे हैं परमपिता परमात्मा के 26 अप्रैल के ईश्वरीय वरदान की, जहाँ परमपिता परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि दुनिया का धन दौलत जो है वो कुछ समय के लिए है, लेकिन जो गुण, शक्तियाँ और ज्ञान परमात्मा से हमें मिलता है वो हमें सच्चा सच्चा अमीर गुणों से, शक्तियों से और ज्ञान से बनाता है, जो हमारे साथ केवल इस जन्म नहीं लेकिन जन्म जन्मांतर के लिए हमारे साथ जाता है। तो देखें परमात्मा कहते हैं आज के वरदान में। बाबा कहते हैं शीर्षक में, बेहद के संपूर्ण अधिकार के निश्चय और रूहानी नशे में रहने वाले सर्वश्रेष्ठ संपत्तिवान भवा। संपूर्ण अधिकार के निश्चय, परमात्मा से गुणों का, शक्तियों का और ज्ञान का अधिकार, और उसमें निश्चय हो और रूहानी नशा हो। तो इसको देखें परमात्मा कैसे समझाते हैं। बाबा कहते हैं, वर्तमान समय आप बच्चे ऐसे श्रेष्ठ संपूर्ण अधिकारी बनते हो जो स्वयं ऑलमाइटी अथॉरिटी के ऊपर आपका अधिकार है। अगर हम उनको अपना पिता कहते हैं, रचयिता कहते हैं, तो उन्होंने हमें जो रचना है या रचा है वो संपूर्ण तरीके से रचा है, क्योंकि परमात्मा कोई अधूरा काम, आधा काम तो करते नहीं है। <coughs> तो हमारे अंदर जो गुण, जो शक्तियाँ, जो ज्ञान है, अगर उसकी कमी है, विवेक की कमी है, इसका मतलब हम अपने रचयिता से जुड़े नहीं हैं। और जैसे ही हम परमात्मा से जुड़ते हैं, कनेक्ट होते हैं, उनको पहचान करके, स्व को पहचान करके, तो हमारे अंदर सारे अधिकार आ जाते हैं, सारे गुण, सारी शक्तियाँ और सारी संपत्ति परमात्मा की आ जाती है। फिर परमात्मा कहते हैं, परमात्मा अधिकारी बच्चे सर्व संबंधों का और सर्व संपत्ति का अधिकार प्राप्त कर लेते हैं। उनको किसी भी संबंध की कमी महसूस नहीं होती, उनको कभी अकेलापन महसूस नहीं होता। उन्हें परमात्मा एक साथी, उन्हें परमात्मा एक संबंधी, उन्हें परमात्मा अपना पिता, अपनी माँ, अपना बंधु, अपना सखा के जैसे सारे क्वालिटीज, सारे गुणों के संबंधों का अनुभव कराते हैं। तो सारा अधिकार प्राप्त कर लेते हैं। और किसका? सर्व संपत्ति का अधिकार। संपत्ति क्या है? उनके गुण जो है उससे हम सज जाते हैं, उनकी शक्तियों से हमें उनका बच्चा या उनकी रचना का हमें महसूसता होती है। फिर परमात्मा कहते हैं, इस समय ही बाप द्वारा सर्वश्रेष्ठ संपत्ति भव का वरदान मिलता है।
सर्वश्रेष्ठ संपत्ति, ऐसी संपत्ति, ऐसी प्रॉपर्टी जो कि किसी दुनिया के किसी कोने में ना मिल पाए, जो कि परमात्मा से मिलती है। आपके पास सर्व गुणों की छत्तीस गुण हैं, सारी क्वालिटीज जो कि आत्मा में होनी चाहिए, वो सारे गुणों की, सर्व शक्तियों की, जो जो शक्तियां हैं, मेन मुख्य आठ शक्तियां, सहन करने की शक्ति, सामना करने की शक्ति, परखने की, निर्णय करने की, ये सारी सहयोग करने की, समेटने की शक्ति, <coughs> सर्व शक्तियों की और श्रेष्ठ ज्ञान की अविनाशी संपत्ति है। इसलिए आप जैसा संपत्तिवान और कोई नहीं। चाहे धन ना हो आपके पास में इतना ज़्यादा, लेकिन आपके पास में जब ये ज्ञान है, ये गुण है और ये शक्तियां हैं, तो आप रिचेस्ट इन द वर्ल्ड हैं। फिर चाहे दुनिया का सबसे अमीर इंसान आपके सामने खड़े हो जाए, लेकिन आपके चेहरे पे चमक और खुशी उससे कई गुना ज़्यादा रहेगी, जबकि आपके पास में संपत्ति दुनियावी तरीके से कुछ ना हो। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम इसको याद करें और इस नशे में रहें। ये नशा कैसे आएगा? जब आप इस ज्ञान को और वो गुण और शक्तियों को आप पहचानेंगे सेवन डेज का कोर्स करके। इसको करें और आप पहचानें कि परमात्मा पिता से आपको क्या अधिकार है और आपको क्या मिलता है। इसके साथ ओम शांति।